स्वागत है आप सभी का Benzyne Academy के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। हम लोग कई दिन से coordination compound chemistry, inorganic chemistry का जो पार्ट है उसका हम लोग सीरीज चला रहे हैं यूट्यूब पे, क्योंकि इसका जो थ्योरी सेशन है हम लोग क्लास में ऑफलाइन तो पढ़ ही रहे हैं Benzyne Academy पे, और Benzyne Academy के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे इसके क्वेश्चंस को ला रहे हैं काफ़ी सारे बुक से, काफ़ी सारे प्रीवियस ईयर पेपर को देख के एक प्लेटफॉर्म पे या फिर एक बोर्ड पे ला रहे हैं, जिससे बच्चों को क्वेश्चन ढूँढने में परेशानी ना हो और उनको ऑनलाइन क्वेश्चन भी मुहैया कराने का एक सीरीज चल रहा है। तो उस सीरीज में कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रोल है। तो अगर हम कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री की बात करें तो जैसे कि पिछले क्लास में आप लोग हाइब्रिडाइजेशन निकालना सीख लिए थे और उस पर क्वेश्चन देख लिए थे, फिर उसके साथ साथ आप कोऑर्डिनेशन नंबर, ऑक्सीडेशन स्टेट, ये सारा कुछ कर लिया और उसका क्वेश्चन मैंने यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे अपलोड भी किया था। और उसके साथ साथ हम प्रीवियस ईयर पेपर का एनालिसिस भी 2011 से लेकर 24 तक का बिहार बोर्ड के विद्यार्थियों के लिए अपलोड किया था, वो वीडियो आप लोग देखेंगे। आज का जो टॉपिक है वो टॉपिक है जैसे कि आप हाइब्रिडाइजेशन तो निकाल लेते हैं, ज्योमेट्री उसका स्ट्रक्चर पता कर लेते हैं, बट अगर आपसे उसका मैग्नेटिक मूवमेंट पूछा जाए, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कोऑर्डिनेशन कंपाउंड केमिस्ट्री से जनरली ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है, तो आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में ये भी पूछा जाता है कि बताइए कि डायमैग्नेटिक कॉम्प्लेक्स है कि पैरामैग्नेटिक कॉम्प्लेक्स है। तो दो चैप्टर इनऑर्गेनिक में डी ब्लॉक केमिस्ट्री और कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री, थोड़ा डी ब्लॉक की बात करेंगे और कोऑर्डिनेशन की बात करेंगे। और डी ब्लॉक केमिस्ट्री की बात करें तो डी ब्लॉक केमिस्ट्री में जैसे मेटल्स आयन, जैसे scandium plus three ion, titanium plus three ion, titanium plus two ion में, मैग्नीज प्लस टू में, आयरन प्लस थ्री में, प्लस टू में, मैग्नीज प्लस थ्री में भी है, निकेल प्लस टू में, कॉपर प्लस टू में, जिंक प्लस टू में, क्रोमियम प्लस थ्री में, क्रोमियम प्लस टू में, ये सारे मेटल्स आयन जो है ये इसका आपको नंबर ऑफ अनपेयर इलेक्ट्रॉन भी पूछता है बिहार बोर्ड एग्जाम में, और पूछा हुआ कई एक बार भी एक नंबर के में, और इस सब का मैग्नेटिक मोमेंट कैसे कैलकुलेट करें वो भी पूछता है। तो मैग्नेटिक मोमेंट कैलकुलेट करने का फॉर्मूला होता है mu equal to root under N into N plus two, और यहाँ पे एन इक्वल टू होता है नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, और मैग्नेटिक मोमेंट बोर मैग्नेट में लिखा आता है, उसका यूनिट है। तो ये डी ब्लॉक कंपाउंड केमिस्ट्री का है ये, और इससे आप मैग्नेटिक मोमेंट निकाल सकते हैं। तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन पता कर सकते हैं और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन पता करने के बाद मैग्नेटिक मोमेंट भी निकाल सकते हैं। तो ये सवाल तो आपको पूछा था डी ब्लॉक केमिस्ट्री में एक नंबर ऑब्जेक्टिव, यहाँ से भी रहता ऑब्जेक्टिव और यहाँ से रहता। तो ये आपको Metal ion हो गए, और ये वाला जो लगभग एक से लेकर सोलह तक क्वेश्चन लिखा हुआ है ये सारे कॉम्प्लेक्स और सारे प्रीवियस ईयर और एनसीईआरटी और डिफरेंट डिफरेंट बुक मिला के हमने क्वेश्चन को इकट्ठा किया आपको एक प्लेटफॉर्म के, क्योंकि आपको दस बुक ढूँढने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी।
तो उसमें क्वेश्चन नंबर एक से लेकर सोलह तक पूरे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड कॉम्प्लेक्स है, फिर कहीं इसको कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स है, और इस सारे कॉम्प्लेक्स का आप हाइब्रिडाइजेशन निकाल सकते हैं, ज्योमेट्री निकाल सकते हैं, कोऑर्डिनेशन नंबर निकाल सकते हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल सकते हैं, ये सारा चीज़ सिखा दिया है। मैग्नेटिक मोमेंट भी मैंने सिखाया है, मैग्नेटिक नेचर पता करना भी सिखाया कि पारा है कि डाया है, बट क्वेश्चन क्लास में ऑफलाइन में हम लोग नहीं कर पाए थे क्योंकि समय खत्म हो गया था। तो इसलिए हमने आपको यूट्यूब पे क्वेश्चन मुहैया करवाया है, उपलब्ध करवाया है। इस सारे कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स के आपको डायामैग्नेटिक, पारामैग्नेटिक कौन सा नेचर है इसका ये पता करना है। तो इस सभी क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा, आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि आप बता पाएँ कि पारामैग्नेटिक क्या है कि आपका डायमैग्नेटिक इसका मैग्नेटिक नेचर है। फॉर एग्जाम्पल किसी का बताना हो, जैसे इसका बताओगे आप तो chromium H two O six octahedral complex है, प्लस थ्री है, एक्स मानोगे तो प्लस थ्री चार्ज आएगा, और क्रोमियम का कॉन्फ़िगरेशन होता है four S one three D five, तो एक वहाँ से चल जाएगा और डी से दो चला जाएगा तो डी थ्री हो जाएगा। तो सिस्टम पता करिए। और किसी भी इस कॉम्प्लेक्स का जैसे इसमें पता करते थे कि एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गया आ, तो यह पैरामैग्नेटिक हो जाएगा, अब पूरा फुल फिट है तो ये क्या हो जाएगा, डायमैग्नेटिक होगा। अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन एक भी नहीं है तो डायमैग्नेटिक, और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन एक भी है तो पैरामैग्नेटिक। उसी प्रकार जब इस कॉम्प्लेक्स को सॉल्व करेंगे तो अगर एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ जाएगा तो कॉम्प्लेक्स क्या हो जाएगा, पैरामैग्नेटिक हो जाएगा, और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन एक भी नहीं आएगा तो कॉम्प्लेक्स क्या हो जाएगा, डायमैग्नेटिक हो जाएगा। ध्यान रखिएगा कॉम्प्लेक्स में क्या होता है, स्ट्रॉन्ग और वीक लिगेंड दोनों का रोल होता है। इसमें स्ट्रॉन्ग लिगेंड होने के कारण पेयर हो जाएगा तो फिर कॉम्प्लेक्स क्या हो जाएगा, डायमैग्नेटिक हो जाएगा, और अगर वीक लिगेंड हो गया और पेयर नहीं हुआ, अनपेयर बच गया तो फिर पैरामैग्नेटिक हो जाएगा। तो जो रूल इसके लिए है वही रूल इसके लिए है, बट इसमें क्या मेटल आयन है तो आसान होता है निकालना, सिर्फ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन पता करना है। बट ये क्या है, कॉम्प्लेक्स है, तो इसमें लिगेंड का भी ध्यान रखना पड़ता है कि स्ट्रॉन्ग लिगेंड है कि वीक लिगेंड है, तब जाके इसका मैग्नेटिक मूवमेंट निकालते हैं। तो ये जो कोऑर्डिनेशन सीरीज है अभी लंबा चलेगा क्योंकि बोर्ड के लिए हम पूरा फोकस्ड हैं, बिहार बोर्ड के बच्चों के लिए जो कि चार से छः मार्क्स इसमें से मिलता है पूरे चैप्टर से और फुल्ली ऑब्जेक्टिव आता है, उसके लिए हर एक यूनिट जहाँ जहाँ से क्वेश्चन पूछा जा रहा है पूरे क्वेश्चन को मैं बोर्ड पे लाऊंगा और वो सीरीज चल रहा है। तो इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है, सोलह क्वेश्चन इसका बना लीजिएगा और ये बना लीजिएगा। जिसको भी दिक्कत होगा आप यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे, आप टेलीग्राम पे भी पूछ सकते हैं और क्लास ऑफलाइन में तो पूछ ही सकते हैं। तो इसको सॉल्व करके रखिएगा। मैग्नेटिक नेचर पता करना है कि यह पैरामैग्नेटिक है कि डायमैग्नेटिक है। मैंने क्लास में आपको सिखाया है, क्वेश्चन आपको उपलब्ध करा दिया है, तो इसको सॉल्व करिए, इसको बनाइए। तो आज का ये लेक्चर कंप्लीट हो गया। ओके, थैंक यू, धन्यवाद।